हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? अपना ख्याल रख रहे हैं ना? बच्चों, आज एक प्रयास कार्यक्रम के अंतर्गत मैं पुनः आपके सामने एक सामान्य ज्ञान प्रश्नोत्तरी लेकर उपस्थित हूँ। आज मैं आपके लिए कुछ विशेष पुस्तकों की जानकारी लेकर आई हूँ, जो हमारे लिए एक अनमोल धरोहर हैं और ये पुस्तकें विश्व भर में सर्वश्रेष्ठ मानी जाती हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो बच्चों, पहला प्रश्न है कि हिंद स्वराज यह पुस्तक किसने लिखी? तो इसका उत्तर है, बताइए। जी हाँ, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने। दूसरा प्रश्न है, रामचरितमानस यह पवित्र ग्रंथ किसने लिखा है? आप सभी जानते हैं इस ग्रंथ के बारे में, है ना? कई बार आपने इसे टीवी पर या रामलीला के रूप में इस ग्रंथ का जो सार है वो देखा है रामलीला के रूप में, क्योंकि इसमें राम जी के चरित्र का वर्णन है। तो ये रामचरितमानस ग्रंथ किसने लिखा है? गोस्वामी तुलसीदास जी ने। अगला प्रश्न है, महाभारत इस ग्रंथ को किसने लिखा? बच्चों, इस ग्रंथ को लिखा है महर्षि वेद व्यास जी ने। अगला प्रश्न है हमारा, सत्यार्थ प्रकाश यह ग्रंथ किसने लिखा है? यह ग्रंथ लिखा है स्वामी दयानंद जी ने 1875 में। स्वामी दयानंद जी ने आर्य समाज की स्थापना की है और उसी से संबंधित उनका यह ग्रंथ है। बच्चों, अगला है हमारा गीतांजलि किसके द्वारा लिखी गई है? ये एक पुस्तक है और यह पुस्तक बहुत ही सर्वश्रेष्ठ है क्योंकि इस पुस्तक को नोबेल पुरस्कार प्राप्त हो चुका है। तो आप बताइए कि गीतांजलि पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? जी हाँ बच्चों, हमारे राष्ट्रकवि रविंद्रनाथ टैगोर, जिन्होंने 1930 में यह पुस्तक लिखी और आ, हम सभी जानते हैं कि रविंद्रनाथ टैगोर ने हमें राष्ट्रगान भी दिया है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आनंद मठ यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? इसका उत्तर है बंकिम चंद्र चटर्जी। इन्होंने 1882 में यह पुस्तक लिखी और हमारा जो राष्ट्रगीत है यानी वंदे मातरम, वह इसी पुस्तक के द्वारा लिया गया है।
अगला प्रश्न और अगली पुस्तक है पंचतंत्र। ये विष्णु शर्मा जी ने लिखी है। यह पुस्तक हम बच्चों को बहुत पसंद आती है है ना? क्योंकि इसमें बहुत सुंदर सुंदर शिक्षाप्रद कहानियाँ हैं और जब ये कहानियाँ हम पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है कि प्रकृति का कण कण जो है वो बोल रहा है। चाहे पशु पक्षी हों, चाहे पेड़ पौधे हों, सब ऐसे लगते हैं कि जैसे बोल रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। तो बहुत सुंदर पुस्तक है पंचतंत्र। हमारा अगला प्रश्न और अगली पुस्तक है भारत एक खोज। यह पुस्तक हमारे प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा लिखी गई है और इस पुस्तक में उन्होंने भारत की संपूर्ण संस्कृति और विकास का वर्णन किया है। बच्चों, अगली प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और लेते हैं एक और पुस्तक जिसका नाम है अग्नि की उड़ान। तो इसका उत्तर तो मुझे लगता है हमारे बहुत से बच्चों को मालूम होगा, क्योंकि ये बच्चों के प्रिय डॉक्टर एपीजे अबुल कलाम, जो हमारे ग्यारहवें राष्ट्रपति भी थे और मिसाइल मैन के नाम से जाने जाते हैं, उनके द्वारा लिखी गई है। तो बच्चों, कभी आपको अवसर मिले तो इस पुस्तक को अवश्य पढ़िएगा। और हमारी अगली पुस्तक और अगला प्रश्न है अभिज्ञान शाकुंतलम। यह पुस्तक संस्कृत में है और इसके जो कवि हैं वो महाकवि कालिदास हैं। तो बच्चों, ये तो थे सामान्य ज्ञान के प्रश्न और उनके उत्तर। अब हम आते हैं कुछ शब्द अंग्रेजी के लेकर। ठीक है बच्चों, आज हम बी अक्षर से शुरू होने वाले शब्दों के बारे में बात करेंगे। तो पहला शब्द है B R O A D C A S T, broadcast, यानी कि प्रसारण। इसका अर्थ है प्रसारण। आप जानते हैं ना, कार्यक्रमों का जो भी प्रसारण होता है, चाहे वो टीवी पर हो या रेडियो पर हो, उसे ब्रॉडकास्ट कहा जाता है। ठीक है, अगला शब्द है B R I D G E, bridge, यानी कि पुल या सेतु। और अगला शब्द B R A N C H, यानी कि ब्रांच। ब्रांच का अर्थ होता है शाखा या टहनी। किसी पेड़ की कोई भी शाखा जो मूल तने से जुड़ी होती है उसको ब्रांच कहते हैं।
और चौथा शब्द हमारा है breeze B R double E Z E breeze यानी कि धीमी ठंडी हवा। कभी कभी जब आप सुबह के समय बाहर घूमेंगे तो आपको एक ठंडी ठंडी हवा का झोंका सा महसूस होता है, वो होता है ब्रीज। तो बच्चों, आज के लिए केवल इतना ही। अगली बार फिर नए प्रश्नों और नए शब्दों के साथ आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रहिए, रखिए, स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए।